गुरकनाथ थाने के पुलिस ने तीन शातिर चोरों को गिरिफतार किया है जिसके संबन्द में एसपी सिटे करश्र कुमार विश्णोई ने पुलिस लाइन के वाइट हाउस सभागार में प्रसवारता करते हुए बताया कि मुखिबर की सूष्णा पर तीन अभ्योगतों को गिरिफतार किया गया है जिनकी पहचान शात्विक सिन्हा उर्फ अनुज पुत्र अनुप सिन्हा निवासी जटेपूर उत्री निकटकाली मंदिर थाना गोरकना चनपद गोरकपूर तीसरा अचिंत बनर जी पुत्र स्वरगे कंचन कुमार बनर जी निवासी जटेपूर उत्री निकटकाली मंदिर थाना गोरकना चनपद गोरकपूर के रूप में हुई है जिनके पास से लूट कर तीन मोवाइल फोन पांसो रुपे नगत चोरी की एक अदद एक्टिवा स्कूटी को बरामत किया गया है स्पी सीटी ने बताया कि अभ्युक्तों के ऊपर थाने में मुकदना पंजिकृत था जिनको गिरफतार कर जेल फेज दिया गया गिरफतार करने वाली पुलिस टीम में धर्मशाला चौकी प्रभारी अवधेशन रमिश्वे हैद कॉंस्टिबल अशोक कुमार यादो कॉंस्टिबल आशीस मौरिय मुकेश कुमार बिंद शामिल रहे इस संबंध में गुरकपूर नियोस से बात करती हुए SPCTA कुमार विश्वे ने कहा किक बाता की बाता कोमार यालियोस अबरे शुक्रमम कहा रधोर क्लब में है जनपत गोरकपुर में अपरादें अपरादियों पर अंकुष लगाने का नुक्रम में आज थाना गोरकनात को एक अच्छी सफलता मिली है उसमें उन्होंने एक ऐसी गैंगो पकड़ा है जिन्होंने चोबीस तारिक को एक स्कूटी चोरी की स्कूटी चोरी करने के बाद में कल तीस तारिक को दो लोगों ने स्कूटी पर सवार होके उसी चोरी की वे स्कूटी पर सवार होके एक महिला का पर्स चिना उस पर्स में से एक मोबाइल और 500 रुपे भी थे उन्होंने पर्स को फैक दिया और 500 रुपे मोबाइल अपने पास रख लिया उसके सुचना मिलने पर पुलिस ने बाद में CCTV से उसे चोरी की गई स्कूटी कहां से चोरी हुई उसका पड़ताल किया चोरी की गई स्कूटी फिर पकड़ी गई और उसके साथ साथ में जो लोग लूट करने आये थे उनको भी पकड़ा गया और उनसे पूस्ताज करने पर यह भी पता चला कि एक और अभ्योग था जिसने इनके पास से दो मोबाइल जो कि या पूरो में चौरी किये गए हैं लूटे गए हैं उनको सर्विलांज के माधियम से पता किया जाएगा कि ये कहां के हो सकते हैं साथविक सिंह, अनिकेट कुमार डॉम और अचिंत बनर जी इन तीनों लोगों को गिरफतार किया गया है इन तीनों का पूरो में भी अपरादिक इतियास रहा है अनिकेट डॉम के उपर पांच अभियोग दर्ज है और इन सब भी तीनों की खिलाफ विदे कारवाई सुनिश की जा रही है और गेंग्स्टर भी कारवाई की जाएगी और ताकि आम भावशे में इस परकार का अपराद ना करपाएं थैंक्यू